Rajasthan में अप्रैल में भी भीषण गर्मी पड़ रही है। मानसून कब आएगा पता नहीं। वहीं गांवों में इस साल होने वाली बारिश और अकाल का अनोखा एनालिसिस शुरू हो गया, जहां परंपरागत तरीके से इस साल आने वाले मानसून के बारे में गांव के लोगों ने जानकारी जुटाई। इसके लिए पश्चिमी rajasthan के लोग परंपरागत वेशभूषा पहनकर बारिश पर विचार करने के साथ हल्की घंटी बांधकर खेत में चलाते हैं। इस शगुन इसे शगुन कहा जाता है। साथ ही मिट्टी के कच्चे बर्तन में पानी डालकर मानसून का अनुमान लगाते हैं। सफेद और काली रुई से अकाल और सुकाल का पता करते हैं। अमावस्या से लेकर अक्षय तृतीया के बीच में किसान ऐसा करते हैं। बाड़मेर में तारातरा गांव में इस पारंपरिक तरीके से बारिश और अकाल का एनालिसिस किया गया। यह परंपरा सदियों पुरानी है। इस दौरान दादा, बेटा व पोता एक साथ बैठकर विचार करते हुए नजर आए। इन दिनों में बाजरे की खींच का लुत्फ उठाया। आने वाले समय में बरसात की शगुन का अनुमान लगाया। सावन में बारिश के शगुन हुए हैं। इस माह में मूसलाधार बारिश होने की भी उम्मीद है। दरअसल पश्चिमी rajasthan में मानसून आने से पहले बारिश की संभावनाओं को देखने के लिए गांव के लोग एक जगह इकट्ठे होते हैं। तारातरा गांव के लोग भी पिछले कई दिनों से इसके लिए एकत्रित हुए और रेबारी समाज में सात पीढ़ी से यह परंपरा चली आ रही है। बारिश का समय देखने को शगुन करते हैं। शगुन के लिए परंपरागत वेशभूषा पहनते हैं। बुजुर्ग जवान अलग-अलग तरीके से बारिश का अनुमान लगाते हैं।